C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। नौवां पाठ, Bolo Bhai Kitne Guna? पृष्ठ 120। पैर ही पैर। यहां पांच बकरियां हैं। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर बाईं तरफ कुछ बकरियों के चित्र दिए हुए हैं, जो एक के ऊपर एक खड़ी हैं। इन सभी के मिलाकर कितने पैर होंगे? चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार बराबर बीस, या चार का पांच गुना बीस है, या पांच गुणा चार बराबर बीस। यहां कितनी मकड़ियां हैं? इसी पृष्ठ के बीच के हिस्से में दाईं तरफ कुछ मकड़ियां बनी हैं। एक मकड़ी के रिक्त स्थान पैर होते हैं। सभी मकड़ियों के पैर मिलाकर रिक्त स्थान के तीन गुना होंगे, या रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, या तीन गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। इन ढेर टांगों वाले साहब को जानते हो? इसी पृष्ठ के आखिरी हिस्से में ऑक्टोपस का चित्र है। ये एक ऑक्टोपस है। ये समुद्र में रहता है। इसके भी आठ पैर होते हैं। पांच ऑक्टोपस के मिलाकर कुल कितने पैर हो जाएंगे? रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, या पांच गुना रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, या पांच गुणा का निशान रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के अंतिम हिस्से में सबसे नीचे की तरफ पांच ऑक्टोपस के चित्र दिए गए हैं और उनके नीचे लिखा है, आओ मिलाओ हाथ हाथ रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya 121। बिना गिने Sankhya पता करो।
इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दाहिनी तरफ़ खड़ी क्यारियों का चित्र बना है। इस बगीचे में कुल कितने फूल हैं? यहाँ चार खड़ी क्यारियाँ हैं। हर क्यारी में छह फूल हैं, इसलिए इस बगीचे में छह के चार गुना फूल हैं। छह जमा छह जमा छह जमा छह बराबर चौबीस या चार गुणा छह बराबर चौबीस। आओ एक दूसरा तरीका देखें। इस बगीचे में छह आड़ी क्यारियाँ हैं। हर आड़ी क्यारी में चार फूल हैं, इसलिए इस बगीचे में कुल मिलाकर चार के छह गुना फूल हैं। चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार बराबर चौबीस या छह गुणा चार बराबर चौबीस। इसी चित्र के नीचे कुछ बोतलों का चित्र बना है। इसी तरह ये कुल कितनी बोतलें हैं बताओ। रिक्त स्थान गुना रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान बोतलें। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में दाईं तरफ़ सबसे नीचे कुछ अंडों का चित्र बना है। कितने अंडे हैं? रिक्त स्थान गुना रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान अंडे। पृष्ठ Sankhya 122। अभ्यास का समय। क, जमा के चिन्ह का इस्तेमाल करके दोबारा लिखो। दो गुणा पांच बराबर है पांच का दो गुना या पांच जमा पांच। चार गुणा अट्ठारह बराबर है रिक्त स्थान का चार गुना या रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। तीन गुणा बीस बराबर है रिक्त स्थान का रिक्त स्थान गुना या रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान। आठ गुणा नौ बराबर है रिक्त स्थान का रिक्त स्थान गुना या रिक्त स्थान जमा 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 रिक्त स्थान।
ख, बताओ कि ये कितने गुना हैं। यहाँ पर कुछ सवाल हल किए गए हैं। उसके बाद आपको कुछ सवालों को स्वयं हल करना है। नौ जमा नौ जमा नौ जमा नौ जमा नौ जमा नौ बराबर छह गुणा नौ बराबर चौवन। चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार बराबर पाँच गुणा चार बराबर बीस। अब आप स्वयं इन्हें करें। आठ जमा आठ जमा आठ बराबर रिक्त स्थान गुणा आठ बराबर रिक्त स्थान। तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन बराबर पाँच गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। तीस जमा तीस जमा तीस बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। सात जमा सात जमा सात जमा सात जमा सात जमा सात बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। बारह जमा बारह जमा बारह जमा बारह बराबर रिक्त स्थान गुणा बारह बराबर रिक्त स्थान। छह जमा छह जमा छह बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। दस जमा दस जमा दस जमा दस बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। दो जमा दो जमा दो जमा दो जमा दो बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। और छह जमा छह जमा छह जमा छह जमा छह जमा छह जमा छह बराबर रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya 123। ग। रामू बिस्कुट के चार पैकेट लेकर आया। हर पैकेट में चार बिस्कुट थे। रामू ने कुल कितने बिस्कुट खरीदे? रिक्त स्थान। इस पृष्ठ के सबसे ऊपर वाले भाग में रामू का चित्र बना है और उसके पास बिस्कुट के चार पैकेट रखे हैं। घ। कक्षा में बारह डेस्क हैं। हर डेस्क की चार टांगे हैं। कक्षा में सभी डेस्कों की कुल कितनी टांगे हैं? रिक्त स्थान।
ड़। सबीहा फूल के तीन गुच्छे लेकर घर आई। हर गुच्छे में चार फूल हैं। कुल कितने फूल हुए? रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के बीच वाले भाग में बाईं तरफ़ सबीहा का चित्र बना है, जिसके हाथ में फूलों के गुच्छे हैं। च। एक Rail के डिब्बे में आठ पहिए हैं। छह डिब्बों में कितने पहिए होंगे? रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में एक रेलगाड़ी का चित्र बना है। शिक्षकों के लिए निर्देश। जब बच्चे शब्दों में दिए गए सवाल को हल कर लें, तब इस पर चर्चा ज़रूर होनी चाहिए कि वो जवाब तक कैसे पहुँचे। केवल सही जवाब नहीं, प्रक्रिया महत्वपूर्ण है। इससे बच्चों में गुणा करने की अवधारणा विकसित होगी। पृष्ठ 124 दो का कितना गुना? इसी पृष्ठ पर सबसे ऊपर चिड़ियों के दो दो समूह में कुछ चित्र दिए गए हैं और उनके नीचे कुछ सवाल हैं। पहले हम आपको सवाल हल करके बताते हैं। एक गुणा दो है दो या एक गुणा दो बराबर दो। दो गुणा दो है चार या दो गुणा दो बराबर चार। तीन गुणा दो है छह या तीन गुणा दो बराबर छह। अब आपको दिए गए सवालों को स्वयं हल करना है। चार गुणा दो है रिक्त स्थान या चार गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। पाँच गुणा दो है रिक्त स्थान या पाँच गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। छह गुणा दो है रिक्त स्थान या छह गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान गुणा दो है रिक्त स्थान या रिक्त स्थान गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान है रिक्त स्थान या आठ गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान है रिक्त स्थान या आठ गुणा दो बराबर रिक्त स्थान।
रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान है रिक्त स्थान या नौ गुणा दो बराबर रिक्त स्थान और रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान है रिक्त स्थान या दस गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ 125। कूदो मेरे साथ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर की तरफ एक सांपनुमा चित्र बना है और उसके ऊपर टर्रू मेंढक का चित्र भी बना है। इसी चित्र में शून्य से चौवन तक की संख्याएं भी लिखी हैं। टर्रू मेंढक हर छलांग में तीन कदम कूदता है। टर्रू कौन कौन सी संख्याओं पर कूदता हुआ जाएगा? अब कुछ सवालों को आप स्वयं हल कीजिए। एक गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, दो गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, तीन गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, चार गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, पांच गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, छह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, सात गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, आठ गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, नौ गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, दस गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, ग्यारह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, बारह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, तेरह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, चौदह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान और पंद्रह गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya 126। चार चार कदम की छलांग दिखाओ। इस पृष्ठ पर एक और सांपनुमा चित्र बना है जिस पर शून्य से चौसठ तक के अंकों को लिखा गया है और इसी चित्र के दाहिनी तरफ एक बच्चे का चित्र भी बना है। अब दिए गए सवालों को आप स्वयं हल करो। एक गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, दो गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, तीन गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, चार गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, पाँच गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, छह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, सात गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, आठ गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, नौ गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, दस गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, ग्यारह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, बारह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, तेरह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, चौदह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान और पंद्रह गुणा चार बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ 127। सात कदम की छलांग दिखाओ। इस पृष्ठ पर एक मालानुमा चित्र बना है जिस पर शून्य से 150 तक की संख्याओं को लिखा गया है। अब आप स्वयं इन प्रश्नों को हल कीजिए। एक गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, दो गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, तीन गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, चार गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, पाँच गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, छह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, सात गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, आठ गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, नौ गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, दस गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, ग्यारह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, बारह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, तेरह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान, चौदह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान और पंद्रह गुणा सात बराबर रिक्त स्थान। पृष्ठ 128। तीलियों का खेल। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर की तरफ एक लड़की का चित्र बना है जो तीलियों से कुछ खेल खेल रही है। मिट्ठू के पास कुछ तीलियां हैं। उसने इन तीलियों को कुछ इस तरह से लगा दिया। एक गुणा पांच बराबर पांच, दो गुणा पांच बराबर दस, तीन गुणा पांच बराबर पंद्रह और चार गुणा पांच बराबर बीस। फिर उसने ये गिना कि तीलियां कितनी बार एक दूसरे को काटती हैं। उसने देखा कि चार गुणा पांच बराबर चार गुणा पांच बराबर बीस। चलो दो का पहाड़ा बनाते हैं।
इसी पृष्ठ के अगले हिस्से में बाईं तरफ तीलियों का चित्र बना है, जिसे देखकर ऐसा लगता है कि मानो ये कोई सीढ़ी हो। और इसी चित्र के दाहिनी तरफ एक लड़की का चित्र बना है। आइए पहले हम पहाड़ा बनाते हैं। एक Guna दो बराबर दो, दो Guna दो बराबर चार, तीन Guna दो बराबर छह। अब आप इसके आगे स्वयं पहाड़ा बनाएं। चार Guna दो बराबर रिक्त स्थान, पांच Guna दो बराबर रिक्त स्थान, छह Guna दो बराबर रिक्त स्थान, सात Guna दो बराबर रिक्त स्थान, आठ Guna दो बराबर रिक्त स्थान, नौ Guna दो बराबर रिक्त स्थान और दस Guna दो बराबर रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को 16 और 24 तीलियां भी दी जा सकती हैं। उन्हें 16 तीलियों के लिए चार Guna चार, दो Guna आठ और आठ Guna दो जैसी सजावट और 24 तीलियों के लिए बारह Guna दो, आठ Guna तीन, चार Guna छह, छह Guna चार, तीन Guna आठ और दो Guna बारह जैसी सजावट करने दिया जाए। पृष्ठ Sankhya एक सौ उनतीस। अब छह का पहाड़ा बनाने के लिए तीलियां सजाएं। यहां पर एक रिक्त स्थान दिया गया है, जिस पर आपको स्वयं छह का पहाड़ा बनाने के लिए तीलियों को सजाना है। पहाड़ों के दम पे दाम बताएं। इन चीजों की कितनी Keemat होगी? चार टॉफियों की Keemat रिक्त स्थान रुपए। इशारा चार Guna दो। यहां पर सामने की तरफ दाईं ओर टाफियों के कुछ चित्र हैं और प्रत्येक टॉफी की Keemat दो रुपए दर्शाई गई है। तीन पेंसिल के डिब्बों की Keemat रिक्त स्थान रुपए। दस पेंसिल के डिब्बों की Keemat रिक्त स्थान रुपए। यहां पर कुछ पेंसिलों के डिब्बे दिखाए गए हैं और एक डिब्बे की Keemat दस रुपए बताई गई है। नौ गुब्बारों की Keemat रिक्त स्थान रुपए। यहां पर कुछ गुब्बारे दिखाए गए हैं और एक गुब्बारे की Keemat पांच रुपए दर्शाई गई है।
पृष्ठ 130 पाँच खिलौनों की कीमत रिक्त स्थान रुपए। यहाँ पर कुछ खिलौने दिखाए गए हैं और एक खिलौने की कीमत चार रुपए दर्शाई गई है। सात मुखौटों की कीमत रिक्त स्थान रुपए। यहाँ पर कुछ मुखौटे दिखाए गए हैं और प्रत्येक मुखौटे की कीमत तीन रुपए दिखाई गई है। अभ्यास का समय। क, नीचे लिखे को पूरा करो। दो गुणा सात बराबर रिक्त स्थान। चार गुणा नौ बराबर रिक्त स्थान। पाँच गुणा आठ बराबर रिक्त स्थान। दस गुणा छह बराबर रिक्त स्थान। पाँच गुणा नौ बराबर रिक्त स्थान। तीन गुणा नौ बराबर रिक्त स्थान। पाँच गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। तीन गुणा दस बराबर रिक्त स्थान। दो गुणा आठ बराबर रिक्त स्थान और दस गुणा आठ बराबर रिक्त स्थान। ख, ये Pattern देखो और पूरा करो। तीन, छह, नौ, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। दो, चार, छह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। दस, बीस, तीस, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। चार, आठ, बारह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। पाँच, दस, पंद्रह, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। और तीस, साठ, नब्बे, रिक्त स्थान रिक्त स्थान रिक्त स्थान। इसी पृष्ठ के अंतिम हिस्से में दाहिनी तरफ़ एक लड़की का चित्र बना है, जो इन सवालों को पूरा करने की कोशिश करती दिखाई गई है। पृष्ठ Sankhya 131। गुणा करो, पेड़ भरो। इस पृष्ठ पर एक वृक्ष बना है, जिस पर आठ टहनियाँ दर्शाई गई हैं और उन पर विभिन्न पत्ते भी दर्शाए गए हैं। इन आठों टहनियों में से दो टहनियों पर सवालों को हल करके दिखाया गया है। जैसे दस को हम तीन तरह से प्राप्त कर सकते हैं। दो गुणा पाँच बराबर दस, पाँच गुणा दो बराबर दस और दस गुणा एक बराबर दस। इसी प्रकार अस्सी को हम पाँच तरीकों से प्राप्त कर सकते हैं। पहला, आठ गुणा दस बराबर अस्सी, चार गुणा बीस बराबर अस्सी, दो गुणा चालीस बराबर अस्सी, एक गुणा अस्सी बराबर अस्सी और सोलह गुणा पाँच बराबर अस्सी। अब आपको यह बताना है कि संख्या बारह को हम किन चार तरीकों से प्राप्त कर सकते हैं। संख्या अट्ठारह को हम किन चार तरीकों से, पैंतीस को किन तीन तरीकों से, चौबीस को किन पाँच तरीकों से और पैंतालीस को किन चार तरीकों से प्राप्त कर सकते हैं। पृष्ठ संख्या 132। घ, कुल कितने? इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दाहिनी तरफ एक अलमारी दी गई है जिसमें कुछ पुस्तकें रखी हैं। अलमारी में चार खाने हैं। हर खाने में पाँच किताबें हैं। अलमारी में कुल कितनी किताबें हैं? चार गुणा पाँच बराबर बीस किताबें। इसी पृष्ठ पर कुछ लड़कियों के चित्र बने हैं। एक कमीज में पाँच बटन हैं। तीन कमीजों में कितने बटन होंगे? यहाँ पर कुछ पंखों के चित्र बने हैं। ये चार पंखे हैं। हर पंखे में तीन पंखुड़ियाँ हैं। कुल मिलाकर कितनी पंखुड़ियाँ हो जाएँगी? पंखों के नीचे सेबों के बक्सों के कुछ चित्र बने हैं। एक बक्से में छह सेब हैं। सात बक्सों में कुल मिलाकर कितने सेब हो जाएँगे? इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में बाईं तरफ चार तिकोनों की मदद से एक वर्गनुमा चित्र बना है। चार तिकोनों में कुल मिलाकर कितने कोने हो जाएँगे? ड़, जल्दी बताओ। अब आप इन सवालों को स्वयं हल करें। आठ गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, तीन गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर बयालीस, पाँच गुणा रिक्त स्थान बराबर चालीस, रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर चौवन, पाँच गुणा रिक्त स्थान बराबर पैंतीस, रिक्त स्थान गुणा छह बराबर छत्तीस। दस गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। दस गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान गुणा नौ बराबर छत्तीस और रिक्त स्थान गुणा सात बराबर अट्ठाईस। पृष्ठ एक सौ तैंतीस। एक का पहाड़ा। यहाँ पर एक का पहाड़ा बनाकर दिखाया गया है। पहले हम बनाएँगे, उसके बाद आप उसे आगे बढ़ाएँगे। एक Guna या एक या एक गुणा एक बराबर एक। एक Guna दो या दो गुणा एक बराबर दो। अब आप कीजिए। एक गुणा तीन या तीन गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक गुणा चार या रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक गुणा रिक्त स्थान या रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक गुणा रिक्त स्थान या रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। एक गुणा रिक्त स्थान या रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान और एक गुणा रिक्त स्थान या रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। बड़ी संख्याओं को गुणा करना। क, कक्षा में हर छात्र को दो टॉफियाँ दी गईं। अगर कक्षा में चौंतीस बच्चे हैं तो उन सभी को कुल कितनी टॉफियाँ बटी? कक्षा में कुल बच्चे बराबर चौंतीस। हर बच्चे को दो टॉफियाँ मिली। कुल टॉफियाँ बटी चौंतीस गुणा दो। चींटी बोली, चौंतीस गुणा दो होगा चौंतीस गुणा दो, तीस गुणा दो हुआ साठ, इसलिए कुल टॉफियाँ साठ से Zyada होंगी। चालीस गुणा दो हुआ अस्सी, इसलिए टॉफियों की संख्या अस्सी से कम होगी। टॉफियों की कुल संख्या क्या होगी? पृष्ठ संख्या एक सौ चौंतीस। इस पृष्ठ पर भारती अपने सहेली से बातें कर रही है और सवालों को हल कर रही है। हम चौंतीस Guna दो कैसे निकालें? मुझे पता है। ये क्या है? देखो, चौंतीस हुआ तीस और चार, ठीक है।
भारती ने ऐसे लिखा। यहां पर दो बॉक्स दिए हुए हैं। पहले बॉक्स के ऊपर तीस लिखा है और दूसरे बॉक्स के ऊपर चार लिखा है और बॉक्स के बाईं तरफ दो अंकित है। फिर भारती ने ऐसे लिखा। यहां पर फिर बॉक्स दिए गए हैं। पहले बॉक्स के ऊपर तीस और दूसरे बॉक्स के ऊपर चार लिखा है और बाईं तरफ दो अंकित है। अब हम तीस और चार को अलग-अलग दो से गुणा करेंगे। तो आइए करते हैं। दो गुणा तीस बराबर साठ और दो गुणा चार बराबर आठ। लेकिन जवाब क्या हुआ? बस दोनों संख्याओं को जोड़ दो और गिन लो, मिल गया जवाब साठ जमा आठ बराबर अड़सठ। कुल अड़सठ टॉफियां हुई। क्या बात है, ये तो आसान तरीका है। पृष्ठ Sankhya 135। एक पिकनिक में सभी बच्चों को चार-चार फल दिए गए। बच्चों की Sankhya तेईस थी। बताओ कुल मिलाकर कितने फल बांटे गए? कुल बच्चे थे बराबर तेईस। हर बच्चे को फल मिले बराबर चार। कुल फल बंटे तेईस गुणा चार। चींटी बोली, तेईस गुणा चार का मतलब तेईस गुणा चार, बीस गुणा चार है अस्सी। जवाब अस्सी से Zyada होगा, पर जवाब होगा सौ से कम। बोलो क्यों? चलो हम भी भारती के बताए गए तरीके से इसे हल करें। यहां पर एक बॉक्स बना है जिसके दो भाग हैं। पहले भाग के ऊपर बीस और दूसरे भाग के ऊपर तीन लिखा है और बॉक्स की बाईं तरफ चार अंकित है। अब हम चार को बीस और तीन से गुणा करते हैं। पहले बीस से करेंगे। बीस गुणा चार बराबर अस्सी और तीन गुणा चार बराबर बारह। अस्सी और बारह को जोड़ने से आता है अस्सी जमा बारह हुए बानवे, इसलिए तेईस गुणा चार हुआ बानवे।
शिक्षकों के लिए निर्देश। इस अध्याय की गतिविधियों को इस तरह से बनाया गया है कि उसमें गुणा करने की अवधारणा विकसित हो। बड़ी संख्याओं को गुणा प्रचलित तरीके से कराना बच्चों की समझ में बाधा डालता है। बच्चों में दो और तीन अंकों की समझ जैसे बनती है, उसको ध्यान में रखकर यह तरीका अपनाया गया है। बच्चों को इसके लिए प्रेरित करें कि वो इस गुणा के परिणाम का अंदाजा लगाएँ। पृष्ठ Sankhya 136। अभ्यास का समय। क, गुणा करें। अब आप स्वयं इन्हें गुणा करें। 22 गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, 21 गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, 11 गुणा पाँच बराबर रिक्त स्थान, 20 गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, 26 गुणा चार बराबर रिक्त स्थान, 25 गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, 35 गुणा तीन बराबर रिक्त स्थान, 32 गुणा पाँच बराबर रिक्त स्थान, 24 गुणा दो बराबर रिक्त स्थान, 30 गुणा पाँच बराबर रिक्त स्थान, 23 गुणा नौ बराबर रिक्त स्थान, 38 गुणा दो बराबर रिक्त स्थान, 24 गुणा पाँच बराबर रिक्त स्थान, 48 गुणा चार बराबर रिक्त स्थान और अट्ठावन गुणा दो बराबर रिक्त स्थान। ख, पहले अंदाजा लगाओ फिर गुणा करो। इस पृष्ठ के निचले हिस्से में दाईं तरफ कुछ फूल दिए गए हैं। एक फूल की पाँच पंखुड़ियाँ हैं। फूलों के एक गुच्छे में तेरह फूल हैं। इन गुच्छों में कुल कितनी पंखुड़ियाँ हैं? इसी पृष्ठ पर दाईं तरफ फूलों के नीचे कुछ किताबें दी गई हैं। एक Kitab में चौंसठ पन्ने हैं। ऐसी ही आठ किताबों में कितने पन्ने होंगे? इसी पृष्ठ के अंतिम भाग में नीचे की तरफ कुछ बच्चों के चित्र दिए गए हैं। स्कूल की सभा में बच्चे कतारों में खड़े हैं। बच्चों की छह कतारें हैं। हर कतार में सत्रह बच्चे हैं। वहाँ पर कुल कितने बच्चे हैं? पृष्ठ एक सौ सैंतीस। एक डिजाइन में तीन फूल हैं। कपड़े के एक टुकड़े में ऐसे सत्रह डिजाइन हैं। उस कपड़े पर कुल कितने फूल बने होंगे? यहाँ पर फूलों के डिजाइन का एक चित्र बना है। तेईस दर्जन में कितने होंगे? कई चीजें दर्जनों में बेची जाती हैं। उदाहरण के लिए चूड़ियाँ और केले ज्यादातर दर्जनों के हिसाब से बेचे जाते हैं। एक दर्जन केलों का मतलब बारह केले, इसलिए तेईस दर्जन केलों में तेईस गुणा बारह केले होंगे।
चींटी बोली, तेईस गुणा दस बराबर दो सौ तीस, इसलिए जवाब दो सौ तीस से Zyada होगा। यहाँ पर दो बच्चों के चित्र बनाए गए हैं और वो आपस में बातें कर रहे हैं। कैसे पता करें तेईस गुणा बारह? हम इसे भी उसी तरीके से कर सकते हैं। तेईस हुए बीस और तीन, बारह हुए दस और दो। भारती ने ऐसे लिखा। यहाँ पर एक बॉक्स दिया गया है। पहले बॉक्स के ऊपर बीस और दूसरे के ऊपर तीन लिखा है और बॉक्स के बाईं तरफ़ दस और नीचे दो लिखा है। तो आप स्वयं इस सवाल को हल करें। पृष्ठ 138। इसके बाद भारती ने कुछ ऐसे लिखा। इस पृष्ठ पर उसी बॉक्स को दर्शाया गया है। उसी बॉक्स के दो हिस्से हैं। पहले बॉक्स के ऊपर 20 और दूसरे के ऊपर तीन अंकित है और बॉक्स की बाईं तरफ़ 10 और नीचे दो लिखा है। तो आइए इसे हल करते हैं। हम 20 और 3 दोनों को 10 से गुणा करेंगे। पहले हम 20 को गुणा करते हैं। 20 गुणा 10 बराबर 200 और 3 गुणा 10 बराबर 30। अब हम 2 को 20 और 3 से गुणा करेंगे। तो पहले 20 को करते हैं। 20 गुणा 2 बराबर 40। अब 3 को करेंगे। 3 गुणा 2 बराबर 6। फिर भारती ने ऐसे लिखा, 200 जमा 40 जमा 30 और जमा 6 बराबर दो सौ छिहत्तर। हर खाने की Sankhya को जोड़ा और जवाब मिल गया। वाह, बिल्कुल ठीक। तेईस गुणा बारह बराबर दो सौ छिहत्तर। इसलिए तेईस दर्जन केले मतलब दो सौ छिहत्तर केले। अब तिरतालीस गुणा तेरह हल करने की कोशिश करो। चींटा बोला, पहले अंदाजे से जवाब बताओ। तिरतालीस हुए चालीस और तीन, तेरह हुए दस और तीन। अब दोनों खानों में कौन सी संख्याएँ लिखी हैं? इस पृष्ठ के अंतिम हिस्से में एक बॉक्स दिया गया है और उसके दो हिस्से हैं। पहले बॉक्स के ऊपर चालीस और दूसरे के ऊपर तीन लिखा है और बॉक्स की बाईं तरफ़ दस और उसके नीचे तीन लिखा है। तो हम पहले सवाल की तरह इसे भी हल करेंगे।
हम 10 को पहले 40 से और उसके बाद 3 से गुणा करेंगे। तो आइए पहले 40 से गुणा करते हैं। 40 गुणा 10 बराबर 400। अब 3 से गुणा करेंगे। 3 गुणा 10 बराबर 30। अब हम 3 को 40 और फिर 3 से गुणा करेंगे। तो आइए पहले हम 3 को गुणा करते हैं। 40 गुणा 3 बराबर 120 और 3 गुणा 3 बराबर 9। पृष्ठ एक सौ उनतालीस। अब खानों में लिखी संख्याओं को जोड़ो। 400, 120, 30 जमा 9 बराबर पांच सौ उनसठ। इसलिए तिरतालीस गुणा तेरह बराबर पांच सौ उनसठ। अभ्यास का समय। यहां पर कुछ सवाल दिए गए हैं। इन सवालों को आप स्वयं हल कीजिए। पहले जवाब का अंदाजा लगाओ, फिर इसे गुणा करके देखो तुम्हारा अंदाजा कितना सही है। बयालीस गुणा तेईस बराबर रिक्त स्थान, इक्यावन गुणा तेरह बराबर रिक्त स्थान, पच्चीस गुणा छत्तीस बराबर रिक्त स्थान, तिहत्तर गुणा ग्यारह बराबर रिक्त स्थान, चौवन गुणा बारह बराबर रिक्त स्थान और बारह गुणा चौदह बराबर रिक्त स्थान। गुणा के Pattern. क नौ गुणा एक बराबर नौ, नौ गुणा दो बराबर अट्ठारह। अब हम अट्ठारह में एक और आठ को जोड़ेंगे और इसमें Pattern ढूंढेंगे। एक जमा आठ बराबर नौ, नौ गुणा तीन बराबर सत्ताईस। अब हम दो और सात को जोड़ेंगे। दो जमा सात बराबर नौ, नौ गुणा चार बराबर छत्तीस। अब हम छत्तीस में तीन और छह को जोड़ेंगे तो तीन जमा छह बराबर नौ, नौ गुणा पांच बराबर पैंतालीस। अब हम पैंतालीस में चार और पांच को जोड़ेंगे तो चार जमा पांच बराबर नौ। तो आपने इनमें Pattern ढूंढा। अब आप आगे इन्हें स्वयं करके देखिए। नौ गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान, रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। नौ गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान और नौ गुणा आठ बराबर रिक्त स्थान। रिक्त स्थान जमा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान। क्या तुम नौ के पहाड़े में ये Pattern पहचान पाए? किन किन संख्याओं का जोड़ नौ है? शिक्षकों के लिए निर्देश। पहाड़ों में अलग-अलग Pattern को पहचानना बच्चों में संख्या प्रणाली की समझ को मजबूत करता है। पृष्ठ 140 ख, संख्याओं को गुणा करके नीचे दी गई तालिका को पूरा करो। यहां पर एक तालिका दी गई है। इस तालिका में खड़ी और आड़ी रेखाओं में एक से लेके दस तक के अंक दिखाए गए हैं। अब हम खड़ी और आड़ी को गुणा करके इन्हें पूरा करेंगे और छूटी गई जगह में आप स्वयं अंक लिखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। एक गुणा एक बराबर एक, एक गुणा दो बराबर दो, एक गुणा तीन बराबर तीन। अब आप चार से लेके दस तक की संख्या को स्वयं लिखेंगे। अब हम अगले अंक पर आते हैं। दो गुणा एक बराबर दो, दो गुणा दो बराबर चार, दो गुणा तीन बराबर छह। अब आप चार से लेके दस तक की संख्याओं को स्वयं भरेंगे। अब हम अगले अंक पर आते हैं। चार गुणा एक बराबर चार, चार गुणा दो बराबर आठ, चार गुणा तीन बराबर बारह। अब आप चार से लेके दस तक की संख्या स्वयं भरें। पांच गुणा एक बराबर पांच, पांच गुणा दो बराबर दस, पांच गुणा तीन बराबर पंद्रह। अब आप इसके आगे की संख्याएं स्वयं भरें, चार से लेके दस तक। छह गुणा एक बराबर छह, छह गुणा दो बराबर बारह, छह गुणा तीन बराबर अठारह। अब आप इसके आगे की संख्या स्वयं लिखें। सात गुणा एक बराबर सात, सात गुणा दो बराबर चौदह, सात गुणा तीन बराबर इक्कीस। अब आप इनके आगे की संख्याएं स्वयं लिखें। आठ गुणा एक बराबर आठ, आठ गुणा दो बराबर सोलह, आठ गुणा तीन बराबर चौबीस। अब आप इनके आगे की संख्या स्वयं लिखें।
नौ गुणा एक बराबर नौ नौ गुणा दो बराबर अठारह, नौ गुणा तीन बराबर सत्ताईस। अब आप इनके आगे की Sankhya स्वयं लिखें। दस गुणा एक बराबर दस दस गुणा दो बराबर बीस, दस गुणा तीन बराबर तीस। अब आप इनके आगे की Sankhya स्वयं लिखें। तालिका में बना क्रॉस ऐसा है। यहां पर एक क्रॉस दिखाया गया है। क्रॉस में ऊपर से नीचे की जो संख्याएं लिखी हैं वो हैं तीन, छह और नौ, और बाएं से दाएं की संख्याएं हैं चार, छह और आठ। ऊपर से नीचे की संख्याओं को जोड़ो। तीन Jama छह Jama नौ बराबर अठारह। बाएं से दाएं की संख्याओं को जोड़ो। चार Jama छह Jama आठ बराबर अठारह। हर बार जोड़ बराबर है। ऐसे ही और क्रॉस ढूंढो और संख्याओं को कॉपी में लिखो। पृष्ठ 141। ग। एक से दस तक की संख्याओं को उसी तालिका में एक रंग से रंगो। बारह से बीस तक की संख्याओं को दूसरे रंग से रंगो। उसी तरह इक्कीस से तीस तक की संख्याओं को तीसरे रंग से रंगो। क्या तुम्हें रंगों का कोई Pattern दिख रहा है? इस पृष्ठ पर एक तोता और एक चींटी को दर्शाया गया है। चींटा कह रहा है, इस जगह में अपनी पसंद का पहाड़ा लिखो। इसी के साथ नौवां पाठ Bolo Bhai Kitne Guna यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.